घिंदू संत ने सरकार और अधिकारियों पर कमीशन और घूस लेने का आरोप लगाया दिंगलेश्वर स्वामी ने ये आरोप उस दिन लगाये जब Crime Investigation Department CID के अधिकारी कलबूर्गी में भाजपा महिला विंग की पूर्व जिलाध्यक्ष की संपत्ती पर पुलिस रिक्रूटमेंट घोटाले के मामले में जहापे मार रही थी वहीं उसी दिन भाजपा के राष् संस्थानों तक को उनको मिले फंस में से 30 प्रतिशत घूस के तौर पर देना पड़ता है स्वामी ने दावा किया मैं ये अच्छी तरह जानता हूं मठ को जो फंस आते हैं जब तक वो संतों तक पहुँचता है उसमें से 30 प्रतिशत गायब हो चुका होता है अधिकारियों ने मुझसे कहा है कि जब तक कुछ पैसे नहीं देंगे तब तक काम नहीं होगा इस तर तक भ्रष्टाचार हो चुका है 400 साल पुराने धार्मिक संस्थान के लिंगायत संत जो गडग में धार्मिक सद्भावना बनाए रखने में अग्रणी रही है उपर से नीचे तक कैस से फंस घूस के तौर पर चला जाता है इस पर एक उदाहरन के साथ संत ने दावा किया अगर बेंगलूरू में एक आइसक्रीम दी जाती है उसके हम तक पहुंचते पहुंचते सिर्फ उसकी डंडी बचती है गडग के एतिहासिक फकीरेश्वर मठ में हिंदू और मुसलिम सभी धर्म के लोग जाते दिंगलेश्वर स्वामी ने आरोप उस दिन लगाए जब CID के अधिकारी भाजपा महिला विंग की पूर्व जिलाध्यक्ष से जुड़ी संपत्ती पर छापे मार रहे थे जो कि पुलिस रीकूटमेंट घोटाले से संबंधित है पुलिस सब इं भाजपा महिला विंग की पूर्व जिलाध्यक्ष दिव्या हागरागी के कलबूर्गी स्थित घर पर छापा मारा हाला कि हागरागी अब तक फरार है और CID ने इस घोटाले को लेकर उनके पती राजेश को गिरफतार किया है भाजपा हागरागी से खुद को दूर कर रही है और बार बार ये कह रही है कि वो पार्टी की सदस्य नहीं है मुख्यमंतरी बोममेई ने सोमवार को कहा कि जो भी इस कथद घोटाल में शामिल होगा उस पर कारवाई की जाएगी बीते कुछ हफतों में मुख्यमंतरी बसवराज बोममेई सरकार पर सिर्फ संत द्वारा ही आरोप नहीं लगाए गए बल्कि वो पहले से ही घ्रष्टाचार के मसलों पर घिरे हुए हैं करनाटक में कॉंग्रस पहले ही पिछले महीने हुई हिंदू वहीनी के काल्यकरता और कांट्रेक्ट संतोश पार्टल की आत्महत्या को लेकर सवाल उठा रही है वाटसेप मेसेच के जर्ये पार्टल ने ईश्वर अप्पा को अपनी मौत का जिम्मेदार बताया था अपनी मौत से कुछ हफ़ते पहले कांट्रेक्ट ने केंद्रिय ग्रामीन विकास मंत्री गिरी राज सिंग और केंद्रिय नेताओं को शिकायत की थी कि उन्हें हिंदलेज गाउं में सड़क का काम करने के एवज में 4 करोर रुपे का भुगतान नहीं किया गया और ईश्वर अप्पा पर आरोप लगाया कि उनके लोग भुगतान के लिए 40 प्रतिशत की कमीशन मांग रहे हैं इन आरोपों के बाद पिछले हफ़ते ईश्वर अप्पा को बोममई सरकार से इस्तीफा देना पड़ा झाल